Welcome to our channel civil inside. तो आज हम करेंगे design of compression member using lacing system. तो मैंने आपको अपने लास्ट लेक्चर में बताया था कि हम डिजाइन ऑफ कंप्रेशन मेंबर दो तरीके से करते हैं, एक हमारा लेसिंग से होता है और एक हमारा बैटन से होता है। तो आज हम लेसिंग सिस्टम से करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल civil inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो लेसिंग सिस्टम, तो लेसिंग सिस्टम मैंने आपको थोड़ा सा ब्रीफ अपने प्रीवियस लेक्चर में करा था और आज भी करूंगा। तो देखो ये हमारी लेसिंग होती है। अगर मैं आपको अच्छे से दिखाऊं, अगर मैं ब्रीफ करूं आपको, देखो लेसिंग कुछ इस तरह होते हैं। दो हमारे यहाँ पे ऐसे सेक्शंस हुए, हमारे ऐसे दो हमारे ये सेक्शंस हुए और इनके बीच में ना यहाँ पे लेसिंग्स हो जाती है। अगर आप ऊपर से देख रहे हो और नीचे से अगर आप साइड से देखोगे तो कुछ इस तरह ये लेसिंग होती है। यहाँ से बोल्ट से ये कनेक्ट, यहाँ से, फिर यहाँ से, यहाँ से, फिर ये ये हमारे लेसिंग्स हम इसको कहलाते हैं, ठीक है। ये लेसिंग्स है। और इसमें देखो क्या होता है, दो तरह के लेसिंग होते हैं, एक सिंगल लेसिंग सिस्टम होता है, एक डबल लेसिंग सिस्टम होता है, ठीक है। अब ये सिंगल लेसिंग है। सिंगल लेसिंग में देखो इसमें वैसे सिंगल हो या डबल हो, इसमें फर्क क्या पड़ता है कि ये ना आगे पीछे एकदम मिरर होते हैं। जैसे अगर समझो, अगर मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कि अगर आप इसको एक ये वाली सरफेस है, जैसे ये देखो ए और बी, एक इस तरफ लेसिंग लगी हुई है, एक इस तरफ लेसिंग लगी हुई है, ठीक है। अब आप साइड से देख रहे हो, अभी आप ए से देखोगे साइड से तो आपको इस तरह दिखेगी लेसिंग ऑन फेस ए। जब बी बी पर आ गए तो आप लेसिंग ऑन फेस बी आपको ऐसे देखो। अब अब इसको अगर आप ऐसे जोड़ोगे ना तो आपको एक ही चीज दिखेगी, बस ऐसे ही दिखेगा। अगर आप इसको ऐसे ट्विस्ट करके अगर आप पीछे को लेके जाओगे तो आप देखोगे ये वाली चीज इसके साथ कनेक्ट हो जाएगी, ये वाली इसके साथ ऐसे हो जाएगी पीछे जाके। ये जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं, ये कुछ इस तरह पड़े है। मैं कहूँ कि अगर आपके पास दो स्लाइड्स है तो आप ऐसे पड़ी हैं ये, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ इस पे ऐसे हो रखी है, इस पे ऐसे हो रखी है और इस पे ऐसे हो। जब मैं इसको ऐसे जाके ऐसे कर दूंगा ऐसे, तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो ना बराबर ही दिखेगी, सेम ही दिखेंगे, एक तरह का ऑपोजिट ही सामने सामने दिखेगा, तो आपको अलग से लाइन नहीं दिखेंगी। तो ये हमारा होता है कि एकदम पूरा मिरर ऑपोजिट हमारा यहाँ पे बनता है, ठीक है। और इसी में सेम होता है डबल लेसिंग में आप देख सकते हैं एक लेसिंग दो लेसिंग, एक लेसिंग दो लेसिंग, एक लेसिंग दो लेसिंग, ऐसे हमारे यहाँ पे डबल लेसिंग होता है। लेकिन ये भी सेम वही है मिरर वाला। तो अगर आप इसको भी एक फेस ये एक फेस ये, अगर आप ऐसे देखोगे साइड से और फिर आप ऐसे देखोगे तो आपको एक ही दिखेगा, ठीक है। एक ही बार जैसे ऐसे जाते हुए दिखेंगे और अलग से नहीं दिखेगा, हौच पौच नहीं रहेगा, मतलब इसके बीच में से और नहीं दिखेंगे, ऐसे कुछ भी नहीं दिखेगा। तो एकदम पूरे मिरर ऑपोजिट ऐसे हो जाता है, ठीक है। एक तो लेसिंग सिस्टम की ये बात होती है। अब इसका आज के लेक्चर में हम करेंगे इसका प्रोसीजर और आज के लेक्चर में हम करेंगे क्वेश्चन। तो थोड़ा सा लेक्चर आपका लंबा हो सकता है, फिफ्टी टू वन आवर्स का जा सकता है, क्योंकि मुझे लगा कि दो लेक्चर्स अलग नहीं करने चाहिए, डिजाइन प्रोसीजर भी एक ही लेक्चर में समझाऊं आपको और प्रॉब्लम भी, ठीक है। तो अभी हम शुरू करते हैं अपना डिजाइन प्रोसीजर से। तो देखो ये आता है design procedure for compression member. देखो ये मैंने आपको बताया था कि अपने प्रीवियस लेक्चर में मैंने ये करवा चुका हूँ अपने प्रीवियस लेक्चर में। तो उसमें मैंने कहा था कि आगे आपको यूज आता रहेगा, तो मैंने इसमें प्रीवियस लेक्चर में कराया ताकि आपको थोड़ा टाइम यहाँ पे हमारा बच जाए और आपको पता भी चल जाए कि हमारा कैसे डिजाइन होता है। तो मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में कराया था, लेकिन यही स्टेप्स हमारे इसमें भी रिपीट होंगे। तो इसमें भी हमें कंप्रेशन मेंबर अपना अच्छे से डिजाइन करना होता है। लेकिन अब इसमें क्या चेंजेस आते हैं वो अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो इसमें तो आपको ये पता है कि सबसे पहले डिजाइन स्ट्रेस हम यहाँ पे अज्यूम करते हैं, उसके बाद हम इफेक्टिव सेक्शनल एरिया निकाल लेते हैं, फिर हम यहाँ पे देखो select a section to give effective area required and calculate R minimum. तो यहाँ से हम अपना एक सेक्शन हम एज्यूम कर लेते हैं, सिलेक्ट कर लेते हैं, फिर उसकी एंड कंडीशन से हम इफेक्टिव लेंथ निकाल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी स्लेंडरनेस रेशियो हो जाती है, फिर उससे हम डिजाइन स्ट्रेस निकाल लेते हैं, फिर लोड कैरिंग कैपेसिटी, ठीक है। उसके बाद हम अपना रिवाइज देख लेते हैं कि अगर हमारा जो हमने लोड यहाँ पे निकाला है वो जो गिवन लोड है उससे अगर कम होगा तो रिवाइज होगा, नहीं तो नहीं। अभी मैंने जल्दी जल्दी इसलिए बोला कि मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में अच्छे से करवा चुका हूँ, थर्टी मिनट्स लगा के मैंने पूरा करवाया था। अब इसमें क्या चेंजेस होंगे, तो देखो इसमें क्या चेंजेस होंगे वो इसमें आपको पता चलेगा। देखो डिजाइन स्पेसिफिकेशन, सबसे पहले हमने डिजाइन ऑफ मेंबर, ये अभी मैंने आपको बताया था design procedure of compression member. तो देखो उसमें मैंने क्या बोला, फर्स्ट यहाँ पे मैं लिख दिया ऑलरेडी डन, ऑलरेडी डन, लेकिन मैंने यहाँ पे आपको शीट दिखा दी ताकि आपको रहे दिमाग में, आप पढ़ सकते हो पॉज करके वीडियो को। देखो ऑलरेडी डन, लेकिन only change is for slenderness ratio, we take value of R X X for calculation. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये, यहाँ पे ना बहुत बच्चे यहाँ पे पजल हो जाते हैं कि यार हमने तो उसमें वैसे करा था आर मिनिमम लेके, लेकिन यहाँ पे कौन सा लेता हूँ। अगर मैं आपको बताऊं तो लेसिंग सिस्टम्स हो या फिर बैटन सिस्टम हो, कोई भी, देखो यहाँ से यहाँ तक का तो ना बैटन्स के लिए भी सेम रहेगा, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है, जब हम यहाँ पे कैलकुलेट, देखो मैंने लिखा ना calculate R minimum, calculate R minimum लिखा था, लेकिन अब जो स्लेंडरनेस रेशियो हमें निकालनी होती है ना वो हमें आर एक्स एक्स लेके करनी होती है। आर एक्स एक्स आपको अपना स्टील टेबल पे मिल जाता है, एस पी सिक्स पे आपको मिल जाएगा, स्टील टेबल होता है ये। इसमें मैं आपको दिखाऊंगा अभी जब हम प्रॉब्लम करेंगे उसमें सारी चीज दिखाऊंगा। तो हम उसमें आर एक्स एक्स लेते हैं, याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये, आर एक्स एक्स लेता है। आप इसमें आर मिनिमम मत ले लेना, सारा गलत हो जाएगा। अब जब हमने ये चीज ले ली R X X for calculation, है ना, स्लेंडरनेस रेशियो निकाल दिया, पर लेकिन for laced column effective slenderness ratio shall be taken one point zero five times the K L by R X S. तो वही मैंने बताया आर हमारे यहाँ पे रेडियस ऑफ गायरेशन होता है, अगर आपको किसी को नहीं पता तो। देखो अब laced column एक बार तो आपने निकाल लिया अपना, ठीक है नहीं, हम इसको एक्चुअल बोल देते हैं। एक्चुअल आपने आर एक्स एस निकाल लिया यहाँ से, सॉरी स्लेंडरनेस रेशियो यहाँ पे निकाल ली ये वाली। अब क्या होता है for laced column, for laced column battens के लिए भी अलग होता है, वो हम बैटन्स के लेक्चर में देखेंगे। तो laced column के लिए क्या होता है, इफेक्टिव स्लेंडरनेस रेशियो ना हमारी क्या होती है one point zero five times the ये। अगर समझो आपकी स्लेंडरनेस रेशियो यहाँ पे आ गई, अगर लेट फिफ्टी आ गई, अगर ये फिफ्टी आ गई तो आपको one point zero five into fifty कर देना है, ठीक है। तो हमारी यहाँ पे आएगी हमारी effective slenderness ratio for laced column, और इसको देखते हुए हम आगे अपना डिजाइन करेंगे, ठीक है। ये चीज इसमें होती है। अब आता है देखो ये तो आपको समझ आ गया, बाकी सारा प्रोसीजर अपना सेम था, उसके बाद वही सारी चीजें सेम होंगी, आपको क्वेश्चन में आ जाएगा। जो आपने स्लेंडरनेस रेशियो निकाल ली, फिर डिजाइन स्ट्रेस निकाल लेंगे, फिर लोड कैरिंग कैपेसिटी निकाल लेंगे, फिर हम देख लेंगे कि यार वो सेक्शन ठीक है नहीं है वो चीज। अब आता है देखो डिजाइन ऑफ लेसिंग्स। अब हम lacings पर आते हैं, ये तो हमने डिजाइन ऑफ मेंबर कर लिया जो कि हमें पहले करना था। तो आता है सेकंड डिजाइन ऑफ लेसिंग। तो सबसे पहले इसमें स्टेप्स आते हैं, देखो स्पेसिंग बिटवीन the channels. अब देखो अगर मैं ये चीज आपको बताऊं स्पेसिंग बिटवीन the channels, तो देखो स्पेसिंग बिटवीन the channel कुछ इस तरह होती है। देखो आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे एक चैनल ये हो गया, एक चैनल हमारा ये हो गया, दो चैनल हो गए, हमारा बिल्टअप मेंबर ऐसे बनेगा और कंप्रेशन मेंबर हमेशा लेस्ड हुआ तो आपके दो मेंबर तो आएंगे आएंगे, मिनिमम दो तो आई, नहीं तो चार भी आ सकते हैं, चार एंगल्स भी आप ले सकते हो। देखो अब ऐसे हमारे दो चैनल्स आ गए। अब उसमें जो ये डिस्टेंस है ना, ये वाला डी वाला डिस्टेंस, ये आप देख सकते हैं, ये ये जो हमें डिस्टेंस है ना, यहाँ से इसकी बैक से लेके इसकी बैक तक, उससे हम क्या बोल देते हैं अपना स्पेसिंग बिटवीन the channels. अब देखो एक चीज और है इसमें कि ये हमारा बैक टू बैक बोलते हैं हम इसे, इसको हम फ्रंट टू फ्रंट बोलते हैं। इसको मैं बी बी भी बोल सकता हूँ, एफ एफ भी बोल सकता हूँ, एफ टू एफ भी बोल सकते हैं, इसे बी टू बी भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखो बैक टू बैक क्या होता है इन दोनों के, देखो ये हमारा फ्रंट होता है, ये हमारा बैक होता है, ये हमारा फ्रंट होता है, ये हमारा बैक होता है, तो ये बैक टू बैक लगे हुआ है, तो इसलिए अब देखो ये इसकी बैक है, इसकी बैक है, दोनों बैक एक दूसरे को फेस कर रही है, तो मतलब कि बैक टू बैक हो गया। अब इसमें आएंगे तो देखो इसका फ्रंट, इसका फ्रंट, ठीक है, इन दोनों का फ्रंट हो जाएगा, तो इन दोनों का फ्रंट एक दूसरे को फेस करे तो फ्रंट टू फ्रंट। ये चीज तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, ये आगे आपको बहुत हेल्प करेगी आपको अगर ये चीज क्लियर हो गई। अब देखो स्पेसिंग बिटवीन the channels का ना सीधा सीधा फॉर्मूला आता है, वैसे ये फॉर्मूला हमारा ड्राइव होता है, लेकिन अगर आपको याद करना है तो देखो टू ब्रैकेट में I Y Y plus A bracket में D by two plus C Y Y उसका square bracket close equal to I X X. अब देखो यहाँ पे I Y Y I X X क्या है, यहाँ पे आपका देखो मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, आई आपके देखो एम ओ आई है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये आपको सब गिवन होता है स्टील टेबल में, इसमें सब कुछ गिवन होएगा और हमें बस जो निकालना है बस आपको वही यहाँ पे निकालना है डी, ठीक है, यहाँ से आप फॉर्मूला से निकाल। अब देखो अब अगर आप पूछोगे सर ये फॉर्मूला हमारा कहाँ से आया है डी, ठीक है, चलो एक थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ देता हूँ, ज्यादा नहीं इस पर टाइम लगाएंगे। ये हमारा पैरेलल एक्सिस थ्योरम से आया है, हमारा पैरेलल एक्सिस थ्योरम होती है ना, पैरेलल एक्सिस थ्योरम जो आपने प्लस वन प्लस टू में पढ़ी थी अपने, ठीक है, ये आपको पता होनी चाहिए क्या होती है, जिसे हम कहते हैं I X S equal to I Y Y, ये हमारा यहाँ पे हो जाता है, यही चीज हमारी होती है। अब इसमें देखो क्या होता है पहले एक्सिस में, अब देखो अगर मैं ये चीज बताऊं आपको हम क्या करते हैं, देखो इसका ये जो है, इसका ये पहले तो आपको सी वाई वाई क्लिक कर दो, सी वाई वाई हमारा सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है, सी जी होता है। अब देखो इसका क्या है कि अगर आप सी वाई वाई पे यहाँ पे देखोगे, इस मेंबर के लिए सिर्फ आप देखोगे तो इसका आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहाँ लाई कर रहा है, यहाँ पे लाई कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया लाई कर रहा है, ये हमारा एक्स एक्स एक्सिस जा रहा है, वाई वाई, तो यहाँ पे आपका I Y Y I X S, तो यहाँ पे हमारा ये लाई कर रहा है, एक हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ लाई करेगा, ठीक है ना, ये हमारा एक यहाँ पे लाई करेगा इस मेंबर के लिए, इस मेंबर के लिए। लेकिन हमें तो पूरा एक स्ट्रक्चर साथ में लेके चलना है, दोनों मेंबर्स को हमें साथ में लेके चलना है, तो इन दोनों का कंबाइंड आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए, इन दोनों का कंबाइंड आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए, जो कि आपको कुछ यहाँ पे होएगा, यहाँ पे आएगा एक्स एक्स तो वही रहेगा, अब यहाँ पे आपका वाई वाई ऐसे होएगा, तो आपका कुछ ये वाले पॉइंट पे मैं कहूंगा कि आपका यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा, यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा, ठीक है ना, यहाँ पे आएगा। और जो पैरेलल एक्सिस थ्योरम कहती है कि I X S equal to I Y हम कर दो, तो देखो आई एक्स एस तो देखो यही रहेगा equal to I X. Two यहाँ पे किस लिए आया, क्योंकि दो मेंबर्स है, क्योंकि हम पहले एक का देखेंगे फिर यहाँ तक लेके आएंगे, ठीक है, फिर यहाँ से ऐसे, तो दोनों का मेंबर लेंगे। अब देखो क्या है, आई वाई वाई तो यहाँ पे है, आई वाई तो ये किसके लिए हमारा बैक टू बैक के लिए चल रहा है, फ्रंट टू फ्रंट के लिए अलग है, बैक टू बैक के लिए अलग। आई वाई वाई ऐसे हुआ, यहाँ पे हम खड़े, आई वाई वाई प्लस में, अब देखो अब प्लस में क्या आएगा, हमें यहाँ तक पहुंचना है, तो हमें यहाँ तक पहुंचना है, देखो क्या डिस्टेंस हमारे पास, एक हमारा सी वाई वाई है, एक हमारे यहाँ पे सी वाई वाई है, एरिया तो आपका इंटू में रहेगा, ये तो आपको पता है, ये तो बेसिक है, आपको प्लस वन प्लस टू आपने सब पढ़ा ही है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि ये चीज कहाँ से है, ये वाला जो कंसेप्ट है ना, ये वाला ये कहाँ से आया। तो देखो अब यहाँ से आपको यहाँ तक आना, आपको यहाँ तक लेके आना है ये चीज, ठीक है, इसका सी जी आपको यहाँ तक लेके आना, कैसे लेके आओगे आप, देखो ये हमारा पूरा डिस्टेंस डी है, तो ये डी बाई टू ये हमारा डी बाई टू हो गया ना, ये हमारा डी बाई टू हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये सी जी पूरा सेंटर पर आ रहा है, ये हमारे दोनों मेंबर का सेंटर पर आपको चाहिए। तो यहाँ पे जब आप आए तो यहाँ से आपको क्या करना है कि ये वाला डिस्टेंस प्लस ये वाला डिस्टेंस आप कर दोगे तो ही आप यहाँ पे पहुंचोगे। अभी हमें ये वाला पता है, हमें यहाँ से यहाँ तक आना है, हमें यहाँ से यहाँ तक आना है। तो आपको पता है देखो सी वाई वाई पूरा है, सी वाई वाई, ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपका पूरा यहाँ से ये डिस्टेंस आपको गिवन होगा स्टील टेबल में। और यहाँ पे डी बाई टू भी आप निकाल लोगे, डी बाई टू तो हमें निकालना ही है, डी निकालना ही है, तो हम डी बाई टू यहाँ पे काउंट में लेके आते हैं। तो यहाँ से आप जब यहाँ पर आ गए तो आपको देखो क्या आ जाएगा, देखो I X X equal to I Y हो जाएगा, I X X equal to I Y Y हो गया ना, I X X equal to I Y Y किसके लिए हमारा हो जाएगा, ये पूरा मेंबर के लिए हो जाएगा। अब देखो एक बार हमने इधर कर लिया, एक बार हम इधर करेंगे तो इक्वली होंगे क्योंकि मेंबर भी हमारे सेम होंगे, तो हमारा हम टू कर देंगे, दोनों तरफ हमने टू टू मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे आपका यहाँ पे अब डी आ जाएगा। सेक्शनल एरिया आपने स्टेप वन में से निकाला होगा डिजाइन ऑफ मेंबर से, ठीक है, ये चीज आपको समझ आई। अब देखो इसमें क्या होता है, जब आप फ्रंट टू फ्रंट आ गए, जब आप फ्रंट टू फ्रंट आ गए तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह, कुछ ये इस तरह, तो आपको यहाँ पे बस ये चीज माइनस कर देनी है, ठीक है ना, ये चीज आपको यहाँ पे माइनस कर, देखो डी बाई टू तो आपको वही आ जाएगा, देखो डी बाई टू आपने करा ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा, ये वाला डिस्टेंस। इसमें क्या होता है देखो डी हमें बैक टू बैक लेके चलना होता है, देखो डी आपका यहाँ पे बैक पे लगना है, ये भी हमारा डी बैक पे लगना है, जो कि हमारा स्पेसिंग बिटवीन the channels होती है। अब यहाँ पे देखो क्या हो गया, सी वाई वाई हमारा यहाँ से पहले तो डी बाई टू करा तो हम यहाँ तक पहुंचे, डी बाई टू देखो हमें यहाँ से यहाँ तक जाना है, तो यहाँ से यहाँ तक पहुंचे हम पहले, फिर आप सी वाई माइनस कर दोगे तो आपको ये वाला डिस्टेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप आ जाओगे तो ये पूरे में से आपको माइनस कर देना, देखो D by two minus C Y Y, तो ये फ्रंट टू फ्रंट के लिए। मोस्टली आपको एग्जाम्स में कौन सा आता है, बैक टू बैक आता है, मोस्टली आपको एग्जाम्स में सारा बैक टू बैक ही आता है, लेकिन फिर भी मेरा काम था आपको बताना कि ये माइनस प्लस का यहाँ पे डिफरेंस आता है फ्रंट टू फ्रंट और बैक टू बैक में, कहीं आपको फ्रंट टू फ्रंट आ गए और आपने सेम फॉर्मूला कर दिया तो गलत हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप सबको ये चीजें गिवन होंगी, ये I X S I Y सारा स्टील टेबल में गिवन होगा। बाकी आपको ये कैसे है और अच्छे से समझ आएगा जब हम प्रॉब्लम करेंगे। मैं हमेशा से कहता हूँ कि प्रॉब्लम में ज्यादा समझ आता है एज कंपेयर टू हमारा प्रोसीजर में, ठीक है। तो आपने एक बार ये फॉर्मूला देख लिया, आप याद कर लो, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसमें मत उलझो कि यहाँ से इतना घटाओ इसमें ये करो, जब आप एग्जाम में कर रहे होगे क्वेश्चन आप सीधा ये वाला फॉर्मूला याद कर लो, बस एक प्लस माइनस का ही दिक्कत है, वो तो मैंने आपको बता दिया कि बैक टू बैक और फ्रंट टू फ्रंट में कैसे है। अब ये चीज होगी। अब आता है देखो स्पेसिंग बिटवीन the lacings. अब एक बार ना हम कहते हैं कि स्पेसिंग बिटवीन the lacings निकालनी है आपको, लेसिंग्स, ठीक है। हम लेसिंग्स हमारी देखो ये वाला, ये हमारी लेसिंग होगी, हम ऊपर से देख रहे हैं, ऐसे ऊपर से देख रहे हैं, हम ऐसे ऊपर से देख रहे हैं एक बार, तो मैं कह रहा हूँ कि यार ये हमारे यहाँ पे एक लेस, ये लेसिंग है, एक इस तरफ मेंबर पे लेसिंग है, ठीक है, दोनों फेस पे हमारी होगी ए फेस बी फेस। हम कहते हैं कि स्पेसिंग बिटवीन the lacing हमारा क्या है, S is equal to D plus two G, जो कि हम एस से डी को डिनोट करते हैं। तो S equal D plus two G back to back के लिए और S equal D minus two G front to front के लिए। अब देखो यहाँ पे जी क्या है, सबसे पहले आपको जी यहाँ पे क्लियर करवाता हूँ। देखो सी वाई वाला ये तो सारा सिस्टम यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। देखो आप देख सकते हैं ये वाई वाई एक्सिस है, ये हमारा एक्स एक्स एक्सिस है, तो यहाँ से ये वाला जो डिस्टेंस हमारे यहाँ पे सी वाई वाई, ये मैंने इसलिए बनाया, ये भी मैंने सारा अपना स्टील टेबल से उठाया, ये चीज हमारा सी वाई वाई तो यहाँ से आया, ठीक है। अब देखो गेज आता है, ये जी हमारे यहाँ पे गेज डिस्टेंस होता है, गेज डिस्टेंस देखो यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने इतना, ये हमारे यहाँ पे गेज डिस्टेंस इतना दिया होता है, देखो बैक से चलता है हमारा फ्रंट की तरफ आता है, तो बैक टू फ्रंट हमारा कुछ इतना हमारा जी दिया होता है, गेज डिस्टेंस हमें दिया होता है। अब देखो हमें निकालना है स्पेसिंग बिटवीन the lacings. अब देखो हमें लेसिंग्स हम वहां पे डालते हैं जहां पे हमारा ना गेज यहाँ पे होता है, गेज को हम ऐड करके डालते हैं। देखो अब जैसे अगर आपको स्पेसिंग बिटवीन the channel आपको डी आई, यहाँ पे आपको डी आई, आपका क्या होता है, देखो अगर मैं आपको इस इमेज में बताऊं हमारा कुछ इस तरह जाता है गेज डिस्टेंस। देखो आपको मैं ऐसे डॉटेड दिखाता हूँ, गेज डिस्टेंस आपका यहाँ से लेके यहाँ तक है पूरा। अब इसमें क्या होता है, यहाँ पे ऐसे बोल्ट लग जाते हैं, इसमें ऐसे बोल्ट लग जाएंगे क्योंकि यहाँ से जब आप ऐसे क्रॉस करोगे, इसको ऐसे क्रॉस करोगे तो आप इसको टाई भी तो करोगे ना, ठीक है ना, या तो वेल्ड करोगे या तो बोल्टेड करोगे, ठीक है। मैं बोल्टेड आपको बता रहा हूँ। तो ये जो देखो यहाँ से यहाँ तक के जो डिस्टेंस, एक लेसिंग ऐसे आएगा, एक लेसिंग हमारी कुछ इस तरह आएगी, ठीक है, कुछ इस तरह आएगी। तो इसलिए हम एक गेज डिस्टेंस लेते हैं। तो गेज डिस्टेंस तक आपको यहाँ पे पूरा मेजर करना होता है। आपको लेसिंग का अगर आपको मैं स्पेसिंग कहूँ तो आपको गेज डिस्टेंस ऐड करना होता है, ठीक है। यहाँ पे आप गेज डिस्टेंस इधर भी ऐड करोगे, इधर भी ऐड करोगे। और देखो जब आप डी पर आए हो, जब आप बैक टू बैक पर हो तो आप डी पर हो, आपको यहाँ तक आना है, आपको यहाँ तक आना है, तो आपने यहाँ पे प्लस जी करा, यहाँ पे प्लस जी करा, तो, तो वही मैंने यहाँ पे लिख दिया S equal D plus two G, S equal D plus two G. जब हम फ्रंट टू फ्रंट में आते हैं, देखो फ्रंट टू फ्रंट में आपको पता है, देखो ये वाला डिस्टेंस हमारा पूरा गेज हो गया, यहाँ पे हमारा एक कनेक्शन बनेगा, तो यहाँ पे हमारा कनेक्शन बनेगा, हमें डी पूरा दिया है तो यहाँ पे माइनस एच जी हो जाएगा, तो यहाँ से माइनस एच जी हो जाएगा, तो यहाँ पे इसलिए लिखा हमने डी माइनस टू जी, ठीक है। थोड़ी सी है चीजें, थोड़ा मुश्किल चीज है, लेकिन जब हम प्रॉब्लम करेंगे तो आपको बहुत ईजी लगेगा। प्रोसीजर जितना आपको देखने में मुश्किल लग रहा है ना, हमारा डिजाइन स्पेसिफिकेशन जितना आपको मुश्किल लग रहा है उतना क्वेश्चन है नहीं, क्वेश्चन तो बहुत ही ज्यादा ईजी है, ठीक है। अब ये दो चीजें होगी, आपने स्पेसिंग भी निकाल ली, ठीक है, बिटवीन the channel भी स्पेसिंग बिटवीन the lacing. अब यहाँ से हमारा पता क्या होता है, एक हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग निकलती है, एक वर्टिकल स्पेसिंग। हॉरिजॉन्टल का देखो हमारा मोस्टली हमारा किस में काम आएगा, अपना बैटन वगैरह में काम आता है, लेकिन जो वर्टिकल स्पेसिंग है वो आपको बताएगी कि लेसिंग जैसे ऐसे क्रॉस है तो जो ये वाला डिस्टेंस होएगा ये हमारा वर्टिकल स्पेसिंग बताएगी, जो कि हमारे यहाँ से निकलेगा। क्योंकि आपके मन में डाउट होगा सर हमें लेसिंग्स तो ऐसे टेढ़ी डालनी है, लेसिंग ऐसे हमें टेढ़ी डालनी है सारी, तो उसमें हमारे काम क्या आएगा, हॉरिजॉन्टल का हम क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग आप कैसे नेम दे रहे हो, तो वो ये हमारे वर्टिकल स्पेसिंग में निकालने में हेल्प करेगा। और हमारी ये लेंथ निकालने में बैटन्स की, ये देखो यहाँ से पूरा ये जी तक यहाँ से जा रहा है ना ये, तो हमें लेंथ निकालने में बहुत हेल्प करेगा। तो वो देखेंगे कैसे आगे हेल्प करेगा। तो देखो अब थर्ड आता है lacing bar shall be inclined at forty degree to seventy degree to the axis of built up member. तो कहते हैं कि जैसे इसका एक्सिस है तो मतलब कि बस मैं आपको सीधा बताऊं, जैसे ये हमारा एक्सिस है तो कहते हैं कि जो लेसिंग ऐसे क्रॉस में गई है, ये हमारी ऐसे क्रॉस गई है, तो फोर्टी टू हमारा सेवेंटी डिग्री तक का आप एंगल ले सकते हो, ठीक है, इसके बीच में रखना। लेकिन हम मोस्ट प्रॉब्ली क्या लेते हैं, फोर्टी फाइव डिग्री लेते हैं, हमेशा हम फोर्टी फाइव डिग्री लेते हैं। जब भी आप प्रॉब्लम सॉल्व करो तो हमेशा फोर्टी फाइव डिग्री लेना। हमें क्या लगता है कि फोर्टी टू सेवेंटी के बीच में लेना, लेकिन हम हमेशा मोस्ट प्रॉब्ली बहुत बेस्ट हमारा वो होता है फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, बेस्ट एंगल हमारा फोर्टी फाइव डिग्री होता है, तो हम यहाँ पे अपना फोर्टी फाइव डिग्री ले लेते हैं ये वाला एंगल। तो फोर्टी फाइव डिग्री पर हमारी ऐसे लेसिंग लगता है। दोबारा से जब इधर को लेसिंग जाएगी तो उसका ये हमारा यहाँ पे एक्सिस हो गया, तो ये हमारा यहाँ पे फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, ये कुछ इस तरह होता है। तो ये हमारा हम आगे देखेंगे, सब कुछ प्रॉब्लम में देखेंगे, आपको मैं सिर्फ मैं आपको यहाँ पे प्रोसीजर बता रहा हूँ।
उसके बाद तो देखो maximum spacing of lacing bar shall be such that the maximum slenderness ratio of the main member between consecutive lacing connection is not greater than fifty और zero point seven times of K L by R X S, जो कि हमारा एक्चुअल होता है। देखो अब इसमें क्या कहता है, जो हमारी spacing maximum spacing of lacing bar निकलेगी ना, जो भी हम निकाल लेंगे यहाँ से maximum spacing of lacing bars हम यहाँ से सारे निकाल लेंगे, तो उसमें क्या होता है कि हमें वो चेक कैसे करना होता है कि स्लेंडरनेस रेशियो आप निकाल लोगे उसकी, उस लेंथ को लेते हुए जो मैक्सिमम स्पेसिंग हमारी निकलेगी उस लेंथ को लेते हुए आप आप अपनी स्लेंडरनेस रेशियो निकाल लोगे, जिससे कि आपका क्या निकलेगा, आपका अगर वो greater not greater than fifty, अगर तो वो आपकी लेस देन फिफ्टी हुई तो ओके है, लेस देन फिफ्टी या फिर आपको zero point seven times of actual slenderness ratio, less than fifty हुई तो ठीक है ओके, अगर नहीं हुई तो आपको सारा रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपको दोबारा से स्पेसिंग का थोड़ा रिवाइज करना पड़ेगा कि ऊपर नीचे आपको स्पेसिंग करनी पड़ेगी, सेक्शन आपको सारा अलग से कर देना पड़ना है, तो इसलिए आपको ये हमारा चेक लगेगा, ये कैसे लगेगा वो भी हम देखेंगे, प्रॉब्लम है। अब उसके बाद कहते हैं कि the lacing shall be design to resist transverse shear V T. तो कहते हैं कि जो हमारी लेसिंग डिजाइन होती है ना वो एक हमें shear force के लिए होती है, shear force को रेजिस्ट करनी होती है। वो क्या होता है, two point five of axial force in column, two point five percent of axial force in column. जिस जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं कि अगर आपने कॉलम लोड आपको दे देगी फिफ्टीन हंड्रेड किलो न्यूटन है, फिफ्टीन हंड्रेड किलो न्यूटन है, तो आपका जो shear force वहां पे कितनी लग रही होगी, two point five percent of one five double zero kilo newton. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो टू पॉइंट फाइव परसेंट का नीचे लगे hundred into one five double zero, ठीक है, ये चीज होएगी। तो बस ये यहाँ पे लिखी हुई है कि the lacing shall be design to resist transverse shear, transverse shear V T, जिसे हम वीटी लेते हैं, two point five percent of axial force in column. Axial force आपको क्वेश्चन में हमेशा गिवन होगी, उससे आप निकाल सकते हो कि कितनी shear force लग रही है लेसिंग्स पर, ठीक है। अब होता है कि जब हमारा if there are two transverse parallel system then each system has to resist V T by two shear force. अब इसमें क्या होता है, जैसे अब देखो आप इसमें देखोगे कि एक हमारा सिस्टम ये है, एक पैरेलल सिस्टम हमारा ये हो गया, देखो अब पैरेलल चल रहा है ना, ये भी ऐसे चलेगा, ये भी हमारे नीचे का ऐसे, ये पैरेलल सिस्टम और एक ये वाला पैरेलल सिस्टम, ठीक है। इसके एक्सिस पे अगर आप देखो ये भी पैरेलल सिस्टम हो गया, तो दो पैरेलल सिस्टम हो गए। तो हम कहते हैं कि हाफ इधर लगेगी, हाफ इधर लगेगी, जितनी भी shear force आई, तो मतलब कि ये भी V T by two हो जाएगी और यहाँ पे V T by two. अब इसको देखते हुए हम अपने यहाँ पे कनेक्शन भी डिजाइन करेंगे, वो कैसे करेंगे वो भी आएगा डिजाइन प्रोसीजर में ही। अब ये चीज होगी। अब आता है कि देखो कैलकुलेट लेंथ ऑफ लेसिंग। अब देखो लेसिंग की लेंथ, क्योंकि देखो लेसिंग आपको पता है ऐसे टेढ़ी लगेगी, टेढ़ी लगेगी, तो हम यहाँ से हम ये वाली लेंथ ऑफ लेसिंग निकालेंगे जो कि आपको पैंतालीस डिग्री पे आपको निकालेंगे। देखो अगर आपके पास ये वाली जगह ये पता होगा, ये पता होगा तभी आप ये चीज निकाल पाते, तो इसलिए हमने ये सारी स्पेसिंग निकाली थी बीच में, ठीक है ना, D plus G plus G यहाँ पे हमने करा था ना डी प्लस टू जी, तो वो एस जो हमने निकाला था ना यहाँ पे जो एस निकाला था वो इसी चीज के लिए था, हमें वर्टिकल स्पेसिंग भी देगा, लेंथ ऑफ लेसिंग भी देगा, ठीक है। तो ऐसे हमारा लेंथ ऑफ लेसिंग आ गया। तो लेंथ ऑफ लेसिंग है ना ये एल इफेक्टिव हो जाएगी हमारी लेंथ ऑफ लेसिंग, और इससे क्या निकलेगी थिकनेस ऑफ लेसिंग। अब देखो थिकनेस ऑफ लेसिंग वो कितना मोटा है, ठीक है, वो थिकनेस उसकी कितनी मोटा है। अगर मैं कहूँ कि यार इस पेन की थिकनेस कितनी है, तो आपको यहाँ से मोटाई आपको पता होना चाहिए। तो वो कैसे पता होगी, देखो T minimum, thickness minimum, minimum कितनी होनी चाहिए, should not be less than one forty into L E, मतलब कि जितनी भी आपकी इफेक्टिव लेंथ आई, अगर आपकी हंड्रेड आ रही है तो हंड्रेड बाई फोर्टी आ रही है, तो यहाँ से आपके टेन बाई फोर से कम आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, टेन बाई फोर से कम नहीं, उससे ज्यादा लो। किसके लिए, सिंगल लेसिंग के लिए।
अगर ये चीज आपको देखो डबल लेसिंग के लिए आती है तो आपको one by sixteen into L E करना है, जो आपकी यहाँ पे लेंथ ऑफ लेसिंग आएगी, बस इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना। तभी मैंने एक ही स्टेप में लिख दिया सिक्स में calculate length of lacing and thickness of lacing. तो यहाँ से वन बाई सिक्सटीन हमारा किसके लिए, डबल लेसिंग के लिए, और हमारा वन बाई फोर्टी किसके लिए, सिंगल लेसिंग के लिए। ये चीज ऐसे होगी। अब इसके बाद आते हैं देखो विड्थ। अब आपको विड्थ ऑफ लेसिंग भी तो निकालना है। देखो मोटाई होगी, लेंथ होगी, लेकिन ये चौड़ाई में कितना है, ये विड्थ कितना है आपको। अगर मैं एक रेक्टेंगल ऐसे बोलूँ, टेढ़ा ये हमारी ऐसी लेसिंग जा रही है, तो आपको विड्थ पता चल गई, सॉरी विड्थ तो अभी निकालनी है, ठीक है, लेंथ आपको पता चल गई, विड्थ आपको अभी निकालनी है, और ये कितनी मोटी है वो भी आपको थिकनेस ऑफ। तो विड्थ ऑफ लेसिंग हम क्या कह देते हैं, three times the nominal diameter of bolt. तो three into D nominal diameter of, मैंने आपको बताया था, देखो यहाँ पे हमारा कनेक्शन बनेगा बोल्ट से, तो जो हमारे ऐसे बोल्ट से हमारा एक कनेक्शन बनेगा तो आपको एक थ्री इंटू डी ले लेना जो कि आपकी विड्थ बन जाएगी। तो थ्री इंटू डी आप ले, ये भी हम देखेंगे क्वेश्चन में। अब ये चीजें तो यार सारी क्वेश्चन में देख सकते हो आप, तो ये हम क्वेश्चन में देखेंगे चीज होगी। अब देखो now calculate sectional area of lacing R minimum U slenderness ratio check. हम कहते हैं कि अब सब कुछ आपको पता है, सेक्शनल एरिया आप कैसे निकालोगे, देखो बी इंटू डी, ठीक है, यहाँ पे आपका देख लो विड्थ ऑफ लेसिंग निकला, यहाँ पे टी हो जाएगा, तो बी इंटू टी आप करोगे तो यहाँ पे सेक्शनल एरिया ऑफ लेसिंग निकल जाएगा। फिर आर मिनिमम, are minimum भी यहाँ पे एक ना फॉर्मूला आएगा बहुत अच्छा, ये मैंने सिर्फ प्रॉब्लम ही रखा है ताकि आप प्रॉब्लम तक भी देखो, ये आर मिनिमम को बहुत अच्छा फॉर्मूला है और कैसे निकला है वो भी मैंने सब वहीं पे समझा रहा हूँ। And U slenderness ratio check, U slenderness ratio check हमें क्या बोलते हैं, K L by R minimum हमारा should be less than one forty five, ठीक है। अगर आपकी K L by R minimum आपका less than one forty five आ गया तो मतलब ये सब कुछ आप ठीक कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे के एल आपकी ये वाली लेंथ आ जाएगी, तो अभी हमने इफेक्टिव निकाला तो K L by R minimum आपकी less than one forty five, तो आप सब कुछ यहाँ पे ठीक कर रहे हो, ठीक है। यहाँ से आपका पूरा डिजाइन ऑफ लेसिंग बार यहाँ पे खत्म हो जाएगा। तो देखो आएगा हमारा design of lacing connection. Lacing हो गया, अब लेसिंग कनेक्शन, लेसिंग कनेक्शन वही जो मैंने आपको बताया था कि दो जब हमारे ऐसे लगेंगे तो यहाँ पे जो बोर्ड लगेगा सारा ये वाली जो चीज होगी हमारी पूरा कनेक्शन हो गया, तो डिजाइन ऑफ लेसिंग कनेक्शन। अब ये चीज कैसे निकलती है, देखो सबसे पहले आपको पता है बोल्ट, तो देखो हमें यहाँ पे अज्यूम करना होता है, अगर आपको क्वेश्चन में नहीं दिया कि कौन से आपको बोल्ट्स लेने कौन से हम के लेने, तो आप यहाँ पे मोस्टली हम करेंगे use twenty mm dia bolts. तो use twenty mm dia bolts mostly हम ट्वेंटी करते हैं, तो ट्वेंटी आप यहाँ पे भी रखना, तो कैलकुलेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आप निकाल लोगे। स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आपको पता है कैसे निकलेगी, एक बार हमारी यहाँ पे शियर में निकलेगी, एक बार हमारी यहाँ बियर में बियरिंग में निकलेगी। तो बेयरिंग में इन दोनों में से जो मिनिमम आएगा वो हमारी स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट हो जाएगी। तो स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आपको पता है कैसे निकलती है, हम बोल्टेड कनेक्शन में करती आ रहे हैं। अब देखो नेक्स्ट स्टेप आता है find number of bolts. Find number of bolts हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो V T by two by R, मतलब कि हम एक ही फेस पर देख रहे हैं ना, मैंने आपको बताया था ना वी टी बाई टू, एक बार उधर और एक बार इधर, तो एक साइड जब हम बोल्ट पे देखेंगे तो वी टी बाई टू ही लेंगे ना कि एक साइड पे हमारा कितना लोड लग रहा है, तो एक साइड पे देखने के लिए हम V T by two divide by R लेंगे। तो यहाँ से हम नंबर ऑफ बोल्ट्स लेंगे, मोस्टली हमारा वन ही आता है, वन या टू, इससे ज्यादा नहीं आएगा, ठीक है। तो वन और टू ही आता है। तो यहाँ से हम वैसे वन और टू भी कैसे आता है, वन भी बहुत कम आता है, जीरो पॉइंट कुछ आता है, तो हम उसको भी एज्यूम वन करते हैं। तो वन को लिखते हैं हम यहाँ पे डिजाइन करते हैं। फिर आप उसके बाद क्या आता है, देखो check for strength of lacing.
अब हमने बोल्ट यूनिट प्रोवाइड कर सब कुछ दस, लेसिंग ऑफ स्ट्रेंथ भी तो चेक करनी पड़ेगी, वो कैसे करें हम, knowing K L by R minimum, हमें K L by R minimum पता होगा, ठीक है, बकलिंग ग्लास भी आपको पता होगा, सब कुछ पता होगा। तो from I S table calculate F C D, तो from I S table calculate F C D, F C D आ गया तो उससे आपको पता चल जाएगा, एफ सी डी आ गया जब उससे आपको क्या पता चल जाएगा, आपको लोड पता चल जाएगा। तो P D equal to A E into F C D, ठीक है। ए ई अभी हमने निकाला था सेक्शन एरिया, जो भी मैंने आपको यहाँ पे बताया लेसिंग का कितना एरिया, तो यहाँ पे लेसिंग का करके एफ सी डी करके यहाँ पे लोड आ जाएगा, ठीक है। अब लोड आ गया, ये चीज हमने निकाल लिया, अब लोड आ गया, ठीक है, कि लोड हमारा उस पर कितना लग रहा है। अब फोर्स इन लेसिंग, ठीक है, फोर्स इन लेसिंग, अब फोर्स इन लेसिंग हमारा देखो V by N cosecant theta, ये हमारा सिंगल लेसिंग के लिए, और V by two N cosecant theta double lacing के लिए। अब आप पूछोगे सर एन क्या है यहाँ पे, और तो यहाँ पे कोई डाउट नहीं आएगा ना, वी तो आपको पता है यहाँ पे अपना यही वाला चीज है, ये वी टी आपका यही आ जाएगा, ठीक है, वी टी आएगा यहाँ पे, वी नहीं आएगा यहाँ पे, वी टी आएगा, क्योंकि हम सारी फोर्स में देखेंगे तो वी टी आएगा। तो यहाँ पे we by N देखो, एन यहाँ पे नंबर ऑफ हमारा पैरेलल प्लेन्स आ जाता है, तो नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन्स अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन्स, इसमें क्या होता है वन और टू पैरेलल प्लेन्स है ना, एक प्लेन ये हो जाएगा, एक प्लेन ये हो जाएगा, तो ये हमारे पैरेलल चल रहे हैं, और एक तरफ भी एक प्लेन ये, एक प्लेन ये, तो यहाँ पे पैरेलल प्लेन होते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन हमारे कितने हो गए, दो हो गए, तो यहाँ पे टू हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा डबल लेसिंग के लिए भी यहाँ पे टू अगर आप पुट करते हो, अगर हम डबल लेसिंग के लिए डिजाइन करेंगे, लेकिन मोस्टली हम सारा सिंगल लेसिंग के लिए करते हैं। तो यहाँ पे आप टू डाल दोगे, यहाँ पे आपकी वी टी आ जाएगा, तो यहाँ से आपका फोर्स इन लेसिंग आता है। तो ये हमारा कैपेसिटी हम इतना कर सकते हैं जो भी हमने लेसिंग का करा, तो यहाँ पे जितना भी आएगा तो वो हमारा ज्यादा होना चाहिए फोर्स पे। अगर समझो कि फिफ्टी की फोर्स लग रही है तो आपका उस पर लोड कैरिंग कैपेसिटी कितनी होती है, फिफ्टी से तो ज्यादा ही होनी चाहिए, सिक्सटी सेवेंटी एटी, क्योंकि अगर आपकी फोर्स से कम ही हुई है आपकी उसकी कैपेसिटी तो वो तो फिर फेल कर जाएगा, ठीक है, सारा हमारा डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो thus for safe structure P D, तो यहाँ पे हम लोड कैरिंग कैपेसिटी निकालेंगे वो should be more than F, जो कि हमारे यहाँ पे फोर्स इन लेसिंग होगा, ठीक है। बस कुछ टीचर ने यहीं तक करवाते हैं, लेकिन इसमें ना एक चीज होती है, हमारा कोड भी कहता है ये चीज, ये सारी चीजें ना, वैसे मैं आपको ये चीज बताना भूल गया, सारी चीज जो भी आपको डिजाइन स्पेसिफिकेशन मैं दे रहा हूँ ना, कुछ भी आपको मैं दे रहा हूँ, ये सारी हमारी I S eight hundred two thousand seven में हमारे सारा कुछ लिखा हुआ है I S code में, सारा कुछ मैंने I S code से उठाया। अब मैं सारी एक एक चीज वहां पे समझाता ना तो शायद हौच पौच हो जाता, इसलिए मैंने ऐसे स्टेप्स बना दिए, डिजाइन प्रोसीजर भी बन गया, आपको मैंने सारी चीजें बता दी हमारे कोड से रिलेटेड। अब यहाँ पे देखो कोई कोई टीचर ये करवाता नहीं कि design of end tie plate, जिसको हम एक तरह का ना बैटन भी कहते हैं, बैटन की तरह डिजाइन होता है, लेकिन यहाँ पे हमारा कोई ज्यादा यहाँ पे हमारी इंपॉर्टेंस नहीं होती। आप सीधा ये फोर्थ लगा के वहां पे design of end tie plates आप सीधा सीधा लिख सकते हो कि लेंथ ऑफ टाई प्लेट हमारी एस हो जाती है, जो कि आपकी क्या spacing between the lacings, and हमारी थिकनेस होती है एस बाई फिफ्टी, तो एस बाई यही हमारी होती है, तो एस बाई फिफ्टी यहाँ पे थिकनेस, और सीधा आप लिख दोगे यूज, ठीक है, कितनी हमारी एम एम की यहाँ पे प्लेट्स आती है, ठीक है, इंटू में कितनी आती है बी इंटू टी की आप यहाँ पे लिख दोगे और खत्म बस। तो ये design of end tie plates तो छोटा सा रहा, लेकिन ये एक तरह का ये जो मैंने चीज था ना एस बाई फिफ्टी वाला, ये हमारा बैटेंस का ही होता है, ये बैटेंस का ही हमारा डिजाइन स्पेसिफिकेशन है, वो हम बाद में देखेंगे। तो यहाँ तक तो आपके सारी डिजाइन प्रोसीजर आपको समझाया, मेरे ख्याल से यहाँ पर twenty to twenty five minutes मैंने ले लिया आपको सिर्फ डिजाइन प्रोसीजर समझाने में, क्योंकि यार पता क्या होता है कुछ बच्चों को होता है यार हमें क्वेश्चन सारा सर सब समझ आ गया, हम उसको रट्टा ही मार लेंगे वो भी कर लेंगे, लेकिन आया कैसी सारी चीजें, तो ये चीजें आपको बताएंगे, डिजाइन प्रोसीजर आपको सारी चीजें बताएंगे। जिसने डिजाइन प्रोसीजर देख लिया वो कोई भी क्वेश्चन कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन तो आप देखोगे तो यार हर एक क्वेश्चन में कुछ ना कुछ डिफरेंस तो रहता ही रहता है, लेकिन अगर आपने सारी स्टैंडर्ड चीजें पढ़ ली ना कि डिजाइन स्पेसिफिकेशन कैसे होती है, तो वो बहुत ईजी रहता है कोई भी क्वेश्चन करना। तो हम सीधा आते हैं प्रॉब्लम पर। तो देखो ये आ गया हमारा क्वेश्चन। अब सारा हमने प्रोसीजर कर लिया, फटाफट से क्वेश्चन भी कर लेते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लगाते इस पे। तो देखो design a laced column with two channels back to back of length. हमें कह दे कि बैक टू बैक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारे यहाँ पे कि हमें कह दे कि डिजाइन अ laced column. यहाँ पे आप लिख देंगे कि वो बैटन से करना है, किससे करना है, लेस से करना है। Design a laced column with two channels, channels आपको बता दिया कि चैनल्स है, बैक टू बैक कह दिया, of length ten metre to carry an axial factored load. यहाँ पे फैक्टर्ड पहले से लिख दिया तो हमें वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, जो कि आपके फैक्टर ऑफ सेफ्टी है। तो अगर यहाँ पे सिंपल लिखता तो carry an axial load of यहाँ पे हंड्रेड लिख देते हैं, टू हंड्रेड लिख देते हैं, फोर्टीन हंड्रेड लिख देते हैं, कुछ भी लिख देते हैं, तो आपको वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है। लेकिन यहाँ पे फैक्टर लोड लिख दिया तो आपको करने की जरूरत नहीं है। The column may be assumed to be have restrained in position but not in direction at both ends. तो कहते हैं कि उसकी रिस्ट्रेन्ड पोजीशन तो होगी लेकिन डायरेक्शन के नहीं रिस्ट्रेन्ड है, ठीक है ना। तो मतलब कि हिंज एंड्स हो गए, ठीक है ना, मतलब कि आपके उसके हिंज एंड्स हो गए। तो इसको देखते हुए हम अपना अपने इफेक्टिव लेंथ भी ले सकते हैं, ठीक है। अब देखो सोल्यूशन, सबसे पहले हमें आपको पता है सोल्यूशन, सबसे पहले मैं गिवन लिखता हूँ। तो एल आपकी देखो क्या है टेन मीटर्स, पीयू मैंने यहाँ पे यू इसलिए लिख दिया कि फैक्टर्ड है पहले से एक बार बताने के लिए, तो फोर्टीन हंड्रेड किलोमीटर यहाँ पे लिख दिया। For hinged ends L effective क्या है is equal to K L, L effective आपको पता है के एल होता है, और is equal to one point zero L, जहाँ पे आपकी ये एक्चुअल लेंथ होता है। अब ये चीज कहाँ से, ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो आप देख सकते हैं table number eleven I S eight hundred two thousand seven में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें हिंज एंड बोल देते हैं। हिंज एंड आप देख सकते हो दोनों साइड, सिर्फ ये डायग्राम हमारा दिखा रहा है हिंज एंड, और उसमें दिखा भी दिया कि ट्रांसलेशन हमारी देखो रिस्ट्रेंड है और रोटेशन हमारी फ्री है। एक एंड पे भी और दूसरे एंड पे भी हमारी रिस्ट्रेंड है और एक एंड दूसरे एंड पे हमारे फ्री है, ठीक है। रोटेशन हमारी फ्री है, ट्रांसलेशन हमारी रिस्ट्रेंड है। तो वही हमें बोला था, वैसे ब्रैकेट में मैंने बोल भी दिया कि हिंज एंड है, लेकिन फिर भी आप यहाँ से ज्यूम कर सकते हैं तो हिंज है क्योंकि रिस्ट्रेंड पोजीशन तो रिस्ट्रेंड होगी लेकिन डायरेक्शन कुछ भी हो सकती है, तो डायरेक्शन हमारी घूम सकती है। तो यहाँ से वही है फ्री फ्री, यहाँ पे रिस्ट्रेंड रिस्ट्रेंड। तो यहाँ पे हमारे इफेक्टिव लेंथ किसके लिए आ जाएगा हिंज एंड के, तो जो कि हमारी देखो वन पॉइंट जीरो एल, तो इफेक्टिव लेंथ हमारी वन पॉइंट जीरो एल आ गई। बाकी चीजें कोई भी नहीं हमारी यहाँ पे देखो डिफर कर रही है, तो यहाँ पे वन पॉइंट जीरो एल आ गया। तो यहाँ से हमने वही चीज लिख दी for hinge ends L effective equal to K L one point zero L, तो मतलब आपके सेम ही रह जाएगा, जो कि आपकी दस मीटर है तो वही हमारी इफेक्टिव लेंथ भी आ जाएगी। अब देखो नेक्स्ट आता है देखो एफ वाई, ये हमने अज्यूम करा एफ वाई, यहाँ पे कहीं नहीं दिया हो तो यहाँ पे यील्ड स्ट्रेंथ आती है, तो यील्ड स्ट्रेंथ हमारी मटेरियल की two fifty newton per mm square आएगी, ठीक है। ये हमेशा हम अज्यूम करते हैं two fifty newton per mm square, और यही करना आप टू फिफ्टी। अब देखो सबसे पहले आपको पता है, अब देखो मैं बार बार डिजाइन प्रोसीजर दिखाऊंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, मैं सीधा आपको क्वेश्चन कर रहा हूँ, आप थोड़ा पीछे आगे जाते रहना ताकि आपको डिजाइन प्रोसीजर आप रिलेट कर पाओ, ठीक है। सबसे पहले देखो मैंने कहा था आपको अज्यूम करना, तो अज्यूमिंग एफ सी डी आपका देखो one thirty five newton per mm square आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने अज्यूम करा F C D one thirty five newton per design compressive stress आपने अज्यूम कर लिया। आपको पता है सबसे पहले अज्यूम करना, बाद में हम एक्यूरेट निकाल लेंगे।
ये चीज आपकी ऐसे होगी। उसके बाद आपको देखो एरिया रिक्वायर्ड, एरिया रिक्वायर्ड आपको पता है कैसे, देखो P U into E A into आपका क्या होता है यहाँ पे एफ सी डी, तो ये आप तो पता है, यहाँ पे पी डी होता है। देखो अब देखो पी डी हमें यहाँ पे पता है, यहाँ पे हमें एफ सी डी पता है, तो आपको एरिया निकालना, तो एरिया आपने मैंने यहाँ पे रख लिया, P D by F C D हो गया। तो देखो P U by F C D, तो पी यू हमारा fourteen hundred into ten power three divide by one thirty five, तो किलो न्यूटन हमने न्यूटन में कर लिया और एफ सी डी हमारे यहाँ पे वन थर्टी फाइव न्यूटन में था, इसलिए हमने करा इसको किलो न्यूटन से न्यूटन में। तो हमने वन थर्टी फाइव डाला, तो आपकी एरिया क्या आ गई one zero three seven zero M M square. अब देखो ये हमारी तो इफेक्टिव, ये हमारी क्या आ गई एरिया रिक्वायर्ड आ गई, ये हमारी एरिया रिक्वायर्ड आ गई, मतलब कि इससे तो ज्यादा ही एरिया लेनी है, इससे कम तो आप ले ही नहीं सकते, ठीक है ना, इस एरिया से तो आपको ज्यादा लेनी है। तो मैंने कह दिया कि one zero three seven zero M M square से कौन सा हम सेक्शन ले सकते हैं जिसकी एरिया ज्यादा होगी। तो मैंने कह दिया कि ट्राई टू, टू मैंने इसलिए लिखा क्योंकि आपको पता है बैक टू बैक चैनल है, एक एक चैनल आपको ऐसे होगा तो एक होगा, तो मैंने दो बोल दिया, दो इक्वली ले लेंगे, तो try two I S M C three fifty at four one newton per metre, ठीक है। तो आपका ये चीज आ जाएगी। अब देखो अब आपके स्क्रीन पर ये आ जाएगी एक फोटो जिसमें मैंने सारी वैल्यूज ली है आर एक्स एस की, आर वाई वाई की, I X S, I Y Y, C Y Y. तो आपको देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ सारी आर एक्स एस। पहले आप देख सकते हैं कि आपका I S M C three fifty आपका कहाँ पे, ठीक है। सारी मैंने स्टील टेबल से उठाई है इमेज, तो आप उस पर जाके देख सकते हैं एस पी सिक्स में, ठीक है। वो अभी मेरे पास यहाँ पे पूरा हार्ड कॉपी नहीं है, ठीक है, मेरे पास तो ना उसकी, तो इसलिए मैं आपको सीधा यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये मेरे पास पी डी एफ पड़ा है तो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे एस पी सिक्स का स्टील टेबल से, तो आपको सारी वैल्यूज पता चल जाएंगी I S M C three fifty के लिए, ठीक है। आप सारी वैल्यूज में दे सकते हैं। तो देख सकते हैं आर एक्स एस हमारा one thirty six point six metre. अब ये सारे हमारे सेंटीमीटर्स में दी हुई थी, लेकिन हमने सारी एम एम में कर ली, क्योंकि हमें आपको पता है सारी एम एम में चाहिए होती है और स्टील टेबल में हमें सेंटीमीटर में, तो हमने सारी एम एम में कर ली। तो देखो one three six point six M M हमारी यहाँ पे आर एक्स एस आ गया, रेडियस ऑफ गायरेशन, और R Y Y is equal twenty eight point three M M, इसे हम आर मिनिमम भी बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका देखो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका आई एक्सेस पे आके आ गया one zero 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 eight into ten power four M M four, और उसके बाद आई वाई वाई आ गया आपका four thirty point six into ten power four, C Y Y आपका क्या आ गया C G centre of gravity आपका twenty four point four M M, ठीक है। ये सारी चीजें आपको आ गई, ये मैंने आपको स्टील टेबल से दिखा दिया। ये सारी चीजें आप एक बार में यहाँ पे लिख लोगे, ठीक है। सारी चीजें बार बार नहीं लिखने की जरूरत कहीं है वो, तो आप सारी चीजें एक बार यहीं पे फाइंड कर लो कि मुझे पता है सारी चीजें हमें चाहिए कहीं ना कहीं, तो मैंने यहाँ पे फाइंड करके रख ली। तो आता है दस एरिया प्रोवाइडेड। अब देखो एक का I S M C three fifty का एरिया भी आप दे सकते हो, पर आपको फाइव थ्री सिक्स सिक्स दिख रहा होगा, फाइव थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है, वो हमारे सेंटीमीटर हमने एम एम स्क्वायर में कर लिया, तो फाइव थ्री सिक्स सिक्स। अब देखो दो है हमारे पास, try two I S M C, ठीक है, दो है तो दो चैनल मेंबर है, तो हमने इंटू टू कर लिया, तो one zero seven three two M M square. तो दे सकते हैं कि ये हमारा one zero three seven zero था, यहाँ पे आ गया one zero seven three two, मतलब ज्यादा है तो ठीक है, ओके। बाकी आगे देखेंगे हमारा सेक्शन ये ठीक है भी या नहीं है, रिवाइज करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, वो हम आगे देखेंगे। अब देखो four channel buckling classes C. अब बकलिंग क्लास सी कहाँ से ये आपको दिखाता है एक बार।
तो देखो table number ten buckling class of cross section I S eight hundred two thousand seven. तो इसमें आप देख सकते हैं channels, angle T and solid sections के लिए आपका क्या आएगा। देखो सॉलिड सेक्शन भी हमारे क्या है, लेसिंग हमारे सॉलिड सेक्शन भी हो जाएंगी, उसके लिए हमारा एन ई सी, तो सी हमारे यहाँ पे बकलिंग क्लास है, बकलिंग अबाउट एक्सिस कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पे हमारे सी आएगा बस, यहाँ पे हमारा हमारा बकलिंग क्लास सी आएगी, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि बकलिंग क्लास सी होएगी इसके लिए, वैसे भी आपके पास होना चाहिए I S eight hundred two thousand seven, ठीक है। यहाँ पे हमारी बकलिंग क्लास सी होगा। और ये सारी चीजें क्या होती है, बकलिंग क्लास क्या होती है, एफ सी डी क्या होता है, ये फॉर्मुलाज कहाँ से है, ये सारा आपको मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको मैं समझा चुका हूँ, तो वो लेक्चर जरूर देख लेना, ठीक है। मैं थोड़ा लेट बोल रहा हूँ लेकिन वो लेक्चर जरूर देखना, फिर इस पर आना। तो देखो बात हमारा एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो। तो एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो मैंने आपको बोला था K L by R X S, ठीक है। जो हम नॉर्मल में करते थे उसमें हमारा K L by R minimum होता है, लेकिन अब आर एक्स एक्स है, तो आर एक्स एक्स आपको पता है one thirty six point six अभी मैंने आपको दिखाया था, तो के एल आपको पता है कि हमारी वही सेम रहेगी, ठीक है ना, कि वन पॉइंट जीरो एल, तो एल हमारा यहाँ पे मीटर्स में था, तो टेन टू पर थ्री मैंने एम एम में करने के लिए कर दिया, तो ten into ten to power three divide by one three six point six. तो यहाँ पे आपकी एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो क्या आ गई seventy three point two zero six actual आई है, याद रखना है एक्चुअल आई। लेकिन मैंने बताया था कि जब लेस कॉलम होता है, since it is laced column, तो आपको one point zero five times करना है, one point zero five times of आपकी एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो। तो एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो आप दे सकती है हमारी seven three point two zero six थी, और मैंने वही करा, देखो one point zero five times of seventy three point two zero six, तो यहाँ से आपकी seventy six point eight seven आपकी स्लेंडरनेस रेशियो आ गई फॉर laced column. एक तरह की आपकी इफेक्टिव स्लेंडरनेस रेशियो आ गई आपकी लेस कॉलम के लिए, बहुत काम आएगी आगे, अब इसको रखना। अब देखो from I S table nine C by interpolation. देखो इंटरपोलेशन अब मैं आपको सिखा चुका हूँ क्या होता है अपने प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है। बार बार मैं यहाँ पे कराऊंगा तो टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा, ठीक है, और कोई इसका फायदा नहीं, टाइम क्यों लगाना इतना जब आपको पता ही है वो चीजें मैं करवा चुका ही हूँ, कहीं ना कहीं आप दे सकते हो वो चीज। तो from I S table nine C, C इसलिए है क्योंकि बकलिंग क्लास हमारे यहाँ पे सी है, तो बकलिंग क्लास हमारे यहाँ पे सी है, ये I S code से आपको मिल जाएगा I S eight hundred से, ठीक है, I S hundred eight से मिल जाएगा नाइन सी में। तो उसमें आप एफ सी डी देखोगे बाय इंटरपोलेशन से हम निकाल लेंगे, एफ सी डी आपको आएगा one forty one newton per mm square इस के एल के लिए, इस के एल बाय are के लिए, ठीक है, इसके लिए आता है हमारा for K L by R is equal to seventy six point eight seven. उसके लिए हमारे यहाँ पे एफ सी डी क्या आता है, design compressive stress one forty one newton mm square, newton per mm square, और जिसके हमारे यहाँ पे एफ वाई क्या है two fifty newton per mm square, ठीक है। ये आपको वहाँ पे टेबल भी दोनों चीजें देखनी है जिससे आपका ये निकलेगा। अब लोड कैरिंग कैपेसिटी देख लेते हैं। लोड कैरिंग कैपेसिटी मैंने बताया था कि अब यहीं से पता चल जाएगी जो हमने यहाँ पे अभी सेक्शन लिया है I S M C three fifty वो सही है भी या नहीं, वो हमारे यहाँ पे जेल भी लेगा या नहीं। तो लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारा पी डी इक्वल देखो ए इंटू एफ सी डी, तो इफेक्टिव एरिया यहाँ पे क्या हो गया one zero seven three two, ठीक है, अभी हमने निकाला था इफेक्टिव एरिया, और इंटू एफ सी डी अभी निकाला वन फोर्टी वन। तो ये अगर आप यहाँ पे देखोगे तो one five one three point two kilonewton हमारे यहाँ पे आ रहा है लोड कैरिंग कैपेसिटी, कि ये जो हमारा I S M three fifty है ये हमारा कितना लोड कैरी कर सकता है, one five one three point two, ठीक है, पंद्रह सौ कुछ हमारे कर सकता है। लेकिन हमें कितना बोला था किसके लिए डिजाइन करना है, चौदह सौ के लिए, तो चौदह सौ तो ज्यादा ही है, मतलब ये ओके, हैंड्स ओके, ये चीज तो होगी। अब हम आएंगे अपने डिजाइन ऑफ lacings के लिए। तो आता देखो अब नेक्स्ट हमारा स्पेसिंग बिटवीन the channels. अब ये सारी चीजें आपको पता है ना, मैंने सारी डिजाइन प्रोसीजर में मैंने आपको twenty to twenty five minutes लगा के सारी चीजें समझाई हैं, तो मैं ज्यादा यहाँ पे रिपीट नहीं करूंगा। तो आपको सीधा सीधा फॉर्मूला पता है, आपको पता है बैक टू बैक था ये, तो यहाँ पे two I Y Y plus ये वाला आपको सारे फॉर्मूला लगेगा ये पूरा, और इसमें आप वैल्यूज पुट करो। देखो आई वाई वाई की आपको मैंने बता दी, ठीक है, यहाँ पे एरिया का बता दिया फाइव थ्री सिक्स। अब लेकिन यहाँ पे देखो एरिया का यहाँ रखना कि मैंने फाइव थ्री सिक्स इसलिए सिर्फ एक का, क्योंकि यहाँ पे हम दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, अभी दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो हम ये तो एक ही करके चल रहे हैं कि एक ही पूरा है, ये एक ही चैनल है, तो इसलिए हम यहाँ पे फाइव थ्री सिक्स सिक्स लिख रहे हैं। D by two plus twenty four point four यहाँ पे square is equal to into one zero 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 eight into ten per four I X S था आई वाई वाई, जिससे आपको देखो डी आएगा two one eight point four M M, जिससे कि therefore provide D equal to two twenty M M. तो मैंने कह दिया अप्रॉक्स अब टू ट्वेंटी एम एम का हमारे यहाँ पे डी प्रोवाइड करता हूँ, मतलब स्पेसिंग बिटवीन the channels. अगर मैं आपको एक तरह की फाइनल इमेज अभी दिखा दूँ तो फाइनल इमेज में आप दे सकते हो, अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखो यहाँ पे आप दे सकते हो कि जो हमारे यहाँ पे स्पेसिंग है, यहाँ पे डी जो भी हमने निकाला है between the channels two twenty M M यहाँ पे हमारी आ गई, ये हमारी फाइनल इमेज बनेगी, देखेंगे बाकी भी। तो यहाँ पे टू ट्वेंटी एम एम हमारे यहाँ पे डी आ गई, ये चीज तो आ गई। अब देखो नेक्स्ट कहते हैं let the lacing be provided forty five degree to horizontal. मैंने आपको कहा था फोर्टी टू सेवेंटी के बीच में लेने हैं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आप फोर्टी फाइव ही हो, तो फोर्टी फाइव ही हमने ले रहे हैं, तो फोर्टी फाइव हमने ली फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ फोर्टी फाइव डिग्री, यहाँ से लेके ये जो हमारे यहाँ पे एंगल बनेगा ये फोर्टी फाइव डिग्री है। यहाँ से आप ये चीज ऐसे करोगे तो यहाँ पे हमारा फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। चीज हो गया। अगर मैं यहाँ पे ये चीज बनाता हूँ ना ये, तो यहाँ से ये ये हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, जब हम यहाँ से ऐसे आए ये वाली चीज, तो यहाँ से हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। ये हमें लेंथ अभी अब पता चली है डी, ठीक है, लेकिन ये इफेक्टिव नहीं है, लेकिन हमें यहाँ तक आना है। ये देखो ये यहाँ तक से है, ये हमारे यहाँ पे जो बोल्ट्स लग रहे हैं ना, ये कनेक्शन जो लग रहा है यहाँ पे, यहाँ से है ये तो, लेकिन हमारे पास तो सिर्फ यहाँ तक है डी। अब हम यहाँ पे गेज डिस्टेंस प्लस कर देंगे तो यहाँ तक पहुंच जाएंगे, तो यहाँ से आप ले सकते हो इजीली। तो देखो कैसे कर रहे हैं, तो हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग आपको पता है, देखो बैक टू बैक के लिए आपकी क्या होती है डी प्लस टू जी, तो यहाँ पे भी हम यहाँ पे भी जी प्लस करेंगे, यहाँ पे भी जी प्लस करेंगे, तो S is D plus two G. तो हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग हमारी देखो क्या होगी टू ट्वेंटी प्लस यहाँ पे सिक्सटी प्लस यहाँ पे सिक्सटी, तो यहाँ से हमारा थ्री फोर्टी एम आ गया, जहाँ पे मैंने G equal sixty M gauge distance आपको बता दिया। इजी होगी। अब वर्टिकल स्पेसिंग, अब देखो वर्टिकल स्पेसिंग हमारी ये वाली स्पेसिंग हो जाती है वर्टिकल स्पेसिंग, लेकिन अब देखो वर्टिकल स्पेसिंग में क्या है कि पहले तो हमारी इस ट्रायंगल में अगर आप देखोगे, नहीं इसमें देखते हैं हम, इस ट्रायंगल में अगर आप देखोगे, इस ट्रायंगल में देखोगे तो यहाँ से आपको ये गिवन है, एंगल गिवन है, तो आपको ये चीज निकालनी है, ठीक है, ये चीज निकालनी है। आप कैसे निकालोगे, टेन से निकालोगे। टेन का देखो क्या होता है, P V P H H B, देखो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर आपको दिख रहा है, देखो परपेंडिकुलर आपने करा ये चीज, ठीक है, ये चीज तो हम निकालनी है। बेस आपका यहाँ पे है, बेस अभी मैंने आपको बताया थ्री फोर्टी, आपको थ्री फोर्टी और ये एंगल, तो यहाँ से ये उस तरफ चले जाएंगे, देखो ये उस तरफ जाए तो वर्टिकल स्पेसिंग आपकी ये आ गई। लेकिन इंटू टू हमने इसलिए करा है क्योंकि आपको ही पता है ये चीज निकली है, लेकिन ये चीज तो अभी रहती है ना, ये चीज तो भी रहती है, तो इंटू में टू, तो ये जो हमारा डिस्टेंस आया प्लस ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा। अगर ये फिफ्टी आया तो ये भी फिफ्टी, तो मतलब कि हमारी वर्टिकल स्पेसिंग कितनी होगी, हंड्रेड एम एम होगी। तो वही चीज यहाँ पे अब हमारी देखो एक की कितनी आई थी, देखो यहाँ पे three forty tan forty five degree तो वन ही हो जाता है, तो यहाँ पे थ्री फोर्टी आई, यहाँ पे एक की थ्री फोर्टी है, तो यहाँ से हमारी थ्री फोर्टी फाइव एक और आ जाएगी। तो पूरी वर्टिकल स्पेसिंग लेसिंग में तो ये हुई ना। यहाँ से देखो यहाँ पे जब मैं आपको दोबारा से रियल इमेज दिखाता हूँ, ये वाली आप देख सकते हो, तो यहाँ से देखो यहाँ पे आप वर्टिकल स्पेसिंग देख सकते हो। तो वर्टिकल स्पेसिंग हमारी कितनी है, सिक्स एटी एम एम। तो मैंने इसलिए बताया था कि आपको बहुत काम आएगा हमारे ये जो हमारे हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग वर्टिकल स्पेसिंग वगैरह निकालने में, और अभी तो नेक्स्ट हमारे लेंथ भी निकालने में हेल्प करेगा जो हमारी लेसिंग की लेंथ है, ठीक है। ये हमारे यहाँ पे कॉलम है ये, ठीक है, मेंबर्स है, सॉरी चैनल मेंबर्स है। तो यहाँ से हमारा vertical spacing six eighty mm आ गया। अब देखते हैं आगे क्या होगा। अब देखो मैंने कहा था आपको डिजाइन प्रोसीजर में कि अब जो हम यहाँ पे के एल निकाल लेंगे जो कि हमारे वर्टिकल स्पेसिंग आएगा, हम मैंने बताया था कि उसका भी हमारा चेक लगेगा जो कि हमारा लेस देन फिफ्टी होना चाहिए। अब देखो इसमें क्या least R of one channel, तो उसमें हम बताया था कि लीस्ट are लेना है, तो आर वाई वाई हमारा लीस्ट है, मैंने आपको अभी बताया था तो ट्वेंटी एट पॉइंट थ्री। तो यहाँ पे के एल बाई are भी, तो के एल अभी हमने निकाला six eighty divide by twenty eight point three, तो यहाँ पे twenty four point zero three आया जो कि लेस देन फिफ्टी हो गया, मतलब कि हैंस ओके, मतलब कि आप ले सकते हो वर्टिकल स्पेसिंग सिक्स एटी। अगर आपकी यहाँ पे फिफ्टी से ज्यादा आता तो मतलब आप वर्टिकल स्पेसिंग वो ले, ले नहीं सकते, तो आपको दोबारा से सब कुछ रिवाइज करना पड़ता, ठीक है। अब देखो अब आता है ट्रांसफर शियर, तो आपको पता है ट्रांसफर शियर हमारा क्या है, two point five percent of axial force, तो axial load sorry axial load, तो एक्सियल लोड हमारा कितना फोर्टीन हंड्रेड लग रहा था, लेकिन हमने उसको कितना देखो यहाँ पे वैसे मैंने न्यूटन में कर दिया एक बार, क्योंकि मैंने आपको बताना था कि न्यूटन में भी अगर आपके टीचर्स न्यूटन में करवाते हैं तो आप न्यूटन में करना, लेकिन मेरा काम होता है कि मैं आपको किलो न्यूटन में करवाता हूँ तो किलो न्यूटन। तो देखो टू पॉइंट फाइव परसेंट का आपका डिवाइड बाई हंड्रेड हो गया, तो इंटू में fourteen hundred ten पर थ्री न्यूटन करने की, तो यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड न्यूटन आपका यहाँ पे ट्रांसफर शियर आया था, जिसको मैंने थर्टी फाइव किलो न्यूटन लिख दिया, ठीक है, किलो न्यूटन में। अब मैंने आपको बताया था कि shear stable by each lacing system, तो एक लेसिंग सिस्टम इस तरफ को डल रही है, एक हमारी लेसिंग सिस्टम इस तरफ को डल रही है, ठीक है ना, आपको कुछ इस तरफ है, तो एक हमारा लेसिंग सिस्टम यहाँ डल रही है, एक लेसिंग सिस्टम यहाँ डल रही है, तो उसका मतलब हम दोनों तरफ का डिवाइड बाय टू कर देंगे तो दोनों इक्वल इक्वल कर देंगे, शियर फोर्स लग रही है। तो सेवनटीन पॉइंट फाइव न्यूटन आपकी एक, एक तरफ लग रही है, एक इस तरफ लग रही है, ठीक है। अब आपको इतना रेजिस्ट करना है, इतना रेजिस्ट के लिए आपको सारा डिजाइन करना है, तो सेवनटीन पॉइंट फाइव न्यूटन एक साइड के लिए। अब देखो लेंथ ऑफ लेसिंग, और मैंने आपको बताया था देखो लेंथ ऑफ लेसिंग, देखो डिजाइन का ना वो प्रोसीजर ही थोड़ा लेंथी था, लेकिन क्वेश्चन इतना लेंथी नहीं होगा, ये भी वैसे उतने में टाइम में हो जाएगा, लेकिन बहुत ईजी है। तो देखो लेंथ ऑफ लेसिंग, अब हम आते हैं देखो length of lacing, length of lacing मतलब कि आपकी ये वाली चीज होगी, आपकी ये वाली चीज होगी। अब लेंथ ऑफ लेसिंग देखो अगर आप कैसे निकाल लो, अगर मैं दोबारा से आपको इस शीट पे दिखाता हूँ, अगर आप लेंथ ऑफ लेसिंग निकाल लोगे कैसे, आपको ये चीज निकालनी है, आपको ये चीज अब पूरी पता है, ये चीज आपको पूरी पता है, मैंने कहा था आपको पूरी से निकाल दे, तो आपको पूरी पता कितनी है, three forty, three forty M और आपको देखो एंगल पता है फोर्टी फाइव डिग्री, तो आप कॉस से निकाल सकते हो ये चीज, ठीक है, ये चीज आप यहाँ पे निकाल सकते हो। तो यहाँ से हमारे देखो कैसे रहेगा, देखो two twenty plus sixty plus sixty, यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था ये थ्री फोर्टी, ठीक है, थ्री फोर्टी, और कॉस से लिया तो आपने यहाँ से ये वाली साइड निकालनी, तो यहाँ पे आपने कॉस से लिया तो कॉस फोर्टी फाइव डिग्री, तो one by cos forty five degree आपने यहाँ पे करा divide by cos forty five, तो यहाँ पे आपकी लेंथ ऑफ लेसिंग आ गई ये वाली चीज।
तो ये पूरी लेंथ ऑफ लेसिंग आपकी पूरी आ गई। देखो यहाँ से इफेक्टिव लेंथ आ गई, ये हमारा ऐसे लेसिंग लगा है बोल्ट के साथ, तो यहाँ पे four eighty point eight three M M आ गई, ठीक है। ये आप एक्यूरेट ले सकते हो, ये आप इतनी ले लेना लेंथ ऑफ लेसिंग, क्योंकि आपको ये डायग्राम में नहीं दिखानी कहीं पे भी, ठीक है ना। आप देख सकते हैं हमारा फाइनल डायग्राम बनता है। मैंने प्रिंट इसलिए करता हूँ ताकि मेरा भी टाइम बचे थोड़ा। तो यहाँ पे देखो फोर एटी यहाँ पे आपको पूरा यहाँ पे हो जाता है, आपके लेंथ ऑफ लेसिंग दिखाने की जरूरत नहीं होती, तो four eighty point eight three M M आप पूरा एक्यूरेट ले सकते हो। आपने ये चीज ले ली। अब मिनिमम थिकनेस भी आ गई, तो minimum thickness for single lacing क्या था, हम ये सारा सिंगल लेसिंग के लिए कर रहे हैं, तो वन बाई फोर्टी, तो one by forty of L effective जो हमारी लेंथ ऑफ लेसिंग आई, तो यहाँ पे four eighty point eight three, तो ट्वेल्व पॉइंट जीरो टू। अब ये तो मिनिमम है, ट्वेल्व पॉइंट जीरो टू तो मिनिमम है, लेकिन हम कहेंगे कि हम यहाँ पे चौदह एम एम फ्लैट्स हम यूज कर रहे हैं, तो चौदह एम एम उसकी थिकनेस हो जाएगी लेसिंग की, ठीक है ना, आपकी ये पूरी थिकनेस हो जाएगी लेसिंग की हमारी। अब विड्थ ऑफ लेसिंग कैसे निकलेंगे, देखो विड्थ ऑफ लेसिंग हमारी आती है, देखो थ्री इंटू डी। मैंने आपको कहा था कि हमें क्वेश्चन में कहीं पे भी गिवन नहीं है कि number of bolts, sorry number of bolts बोल गया, एम एम आपका कितना है, कि डाया ऑफ बोल्ट्स आपका कितना है। डाया ऑफ बोल्ट्स आपको पता नहीं, मैंने कहा था आप अज्यूम करना हमेशा ट्वेंटी एम एम बोल्ट्स, तो हमने अज्यूम करा ट्वेंटी एम एम बोल्ट्स, तो थ्री इंटू डी, तो थ्री इंटू ट्वेंटी, तो यहाँ पे सिक्सटी एम। तो विड्थ ऑफ लेसिंग, तो विड्थ ऑफ लेसिंग आपकी कितनी आ जाएगी यहाँ पे सिक्सटी एम एम, तो विड्थ आपकी सिक्सटी एम एम आ गई, थिकनेस आपकी आ गई ट्वेल्व एम एम फ्लैट्स, और आपकी लेंथ भी आ गई। तो लेसिंग एक तरह का पूरा आपका यहाँ पे डिजाइन हो चुका है। तो देखो अब आता है सेक्शनल एरिया। अब आपने सेक्शनल एरिया निकालनी है, देखो B into T, B into T, ठीक है। तो आपको वैसे तो पता है बी इंटू डी होता है, लेकिन डेप्थ आपकी यहाँ पे थिकनेस ही मानी जाएगी, तो टी मैंने बोल दिया, तो बी इंटू टी, तो यहाँ पे एट फोर्टी एम स्क्वायर आ गया। अब देखो मैंने उसमें बताया था एक बार, मैं ये वाली चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूँ डिजाइन प्रोसीजर में। तो आप देख सकते हैं ये हमारा लास्ट स्टेप है इसमें, जब हम डिजाइन ऑफ लेसिंग करते हैं तो now calculate sectional area of lacing R minimum and use length ratio check. तो अभी हमने इसलिए निकाला है सेक्शनल एरिया आपने निकाल लिया, उस लेंथ रेशियो चेक करेंगे, फिर हम देखेंगे लेसिंग हमने जो सही लिया है वो है या नहीं है। देखो ये तो हमने निकाली सेक्शन एरिया, अब आर मिनिमम निकालना है। देखो आर मिनिमम यहाँ पे आपको फॉर्मूला चाहिए। देखो आपको पता है रेडियस ऑफ गायरेशन क्या आएगा, रेडियस ऑफ गायरेशन देखो क्या आता है वैसे R square is equal to I by A होता है हमारा, ठीक है, moment of inertia divide by हमारा सेक्शनल एरिया। अब यहाँ पे हमने आर निकालना सिंपल, तो आर हमारे यहाँ पे क्या हो गया under root I by A, तो आई बाई ए। अब देखो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको रेक्टेंगल का पता है क्या होता है, देखो B into D cube divide by twelve, तो रेक्टेंगल का आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है B into D cube by twelve divide by section area आपको देखो बी इंटू डी हो गया, बी इंटू डी। अब यहाँ से देखो बी से बी कटा, डी एक से यहाँ पे एक कटा, तो यहाँ पे डी स्क्वायर बाय ट्वेल्व हो गया, तो डी स्क्वायर बाय ट्वेल्व और डी हमारे यहाँ पे देखो मैंने अभी आपको बताया था क्या हमारा थिकनेस है, डेप्थ आपकी कितनी है, थिकनेस है, थिकनेस हमारी फोर्टीन है, तो यहाँ पे देखो डी स्क्वायर बाय ट्वेल्व रह गया यहाँ पे, और यहाँ से आप अंडर रूट में देखोगे तो टी रह जाएगा यहाँ पे, ये अंडर रूट से ये कट गया और अंडर रूट ट्वेल्व रह जाएगा, तो T by under root twelve आपका is equal to R minimum. ये फॉर्मूला आप सीधा सीधा याद कर सकते हो, आपको जरूरी नहीं कि आर मिनिमम आपको ये करना है फिर ये करना है फिर ये करना है फिर ये करना है, ऐसा कुछ नहीं करना। आप एग्जाम में सीधा लिखो भाई हमें पता है आर मिनिमम हमारा क्या है टी बाई रूट ट्वेल्व, हमें पता है आर मिनिमम हमारे क्या है टी बाई रूट ट्वेल्व, तो टी आपने अभी निकाली थी चौदह एम, तो चौदह बाई रूट ट्वेल्व आप निकालोगे तो आपकी आर मिनिमम यहाँ पे क्या आ गई four point zero four one M M, ये आपकी आ गई। तो आर मिनिमम आपका क्या है fourteen by under root twelve, तो equal to four point zero four one M M, ये चीज आ गई। अब मैंने कहा था आपको इस पे आर मिनिमम निकालनी है, अब स्टैंडर्ड रेशियो चेक लगाना है। तो देखो लेंथ आपकी आ गई फोर एटी पॉइंट एट। जो भी हम चीजें यहाँ पे ले रहे हैं, जैसे हमने स्पेसिंग ली, हमने उसका चेक लगा दिया, लेस देन फिफ्टी होना चाहिए था। हमने यहाँ पे लेंथ ली तो अब लेंथ के भी हम चेक लगा देंगे, जो कि आपको less than one forty five होना चाहिए। तो देखो के एल बाई are, तो के यहाँ पे देखो के एल भी क्या है forty eight point four eighty point eight three divide by four point zero four one, जो अभी हमने आर मिनिमम निकाला, तो यहाँ पे यहाँ पे आर मिनिमम लिख देता हूँ मैं, जो भी हमने यहीं पे निकाला, तो one one eight point nine eight जो कि less than one forty five, okay. मतलब जो हमने यहाँ पे फोर एटी यहाँ पे लेंथ ली है वो सही है, जो हमने एरिया लिया है वो सब सही है, मतलब यहाँ पे ओके हो गया, ये सारा ओके हो गया। अब आता है हमारा डिजाइन ऑफ लेसिंग कनेक्शन, लेकिन ये तो यहाँ पे कंटिन्यूएशन में चलता रहेगा, वो डिजाइन प्रोसीजर मैंने आपको अलग अलग बताया था। अब देखो इसमें क्या strength of twenty one bolts. अब देखो आपको पता है कि strength of twenty one bolts आपको कैसे निकलेगी, एक हमारा निकलेगा इन शेयर और इन हमारा बेरिंग, ठीक है, एक हमारा शेयर में निकलेगा, एक हमारा बेरिंग में निकलेगा। तो हम निकालते देखो इन सिंगल शेयर, तो फॉर्मूला आपको सब कुछ पता है, ठीक है, फॉर्मूला आपको सब कुछ पता है। अगर मैं आपको I S code में एक बार दिखा दूं फॉर्मूला, तो देखो ये रहा हमारा I S code पे, आप देख सकते हो शेयर कैपेसिटी ऑफ बोल्ट्स, ठीक है, यहाँ पे बेरिंग कैपेसिटी ऑफ बोल्ट। तो यहाँ पे आप सारी वैल्यूज पुट करके आप निकाल सकते हो। तो उस पर हम टाइम नहीं लगाएंगे क्योंकि बोल्टेड कनेक्शन में हमने बहुत ज्यादा लेक्चर्स करे हैं और हर एक लेक्चर में जो बोल्टेड नहीं, हम जैसे टेंशन मेंबर्स करे, हमने फ्रेम सिलेक्शन करे, सब में चीजें आ रही है। तो मैंने यहाँ पे सोचा कि चल थोड़ा स्किप कर देते हैं ताकि यहाँ पे टाइम बचेगा हमारा। तो इन सिंगल शीयर में आपको forty five point two kilometre अगर आप सब कुछ आप फॉर्मूला में पुट करते हो, और बेरिंग में आपको one zero one point eight kilometre आता है। तो आपको पता है इन दोनों का मिनिमम आपको चाहिए होता है। तो दस आर हमारे strength of twenty one bolts हमारी क्या है forty five point two kilometre. देखो इसमें जो हमारा पिच आती है और हमारे यहाँ पे एडजस्टमेंट आता है वो तो आपको पता है कि कैसे लेते हैं, ठीक है, वो भी आपको मिनिमम मैक्सिमम का सब मैंने क्राइटेरिया सब दिया हुआ है। आप बोल्टेड कनेक्शन के पूरे लेक्चर देख लेना, उसमें सब आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ से नंबर ऑफ बोल्ट्स आपको पता है, मैंने बताया था V T by two by R, क्योंकि वी टी बाई टू हमने एक साइड का देख रहे हैं हम, तो एक साइड पे हम कितने बोल्ट्स लग रहे हैं तो आप देखोगे एक कनेक्शन पर कनेक्शन आपका देखो कुछ इस तरह हो जाएगा, ये ऐसे एक हमारा ऐसे, तो यहाँ पे जो एक कनेक्शन होगा, अब ये अब ये कितने बोल्ट्स लगते हैं अभी हमें पता नहीं है कितने हैं, तो कितने लगेंगे। देखो V T by two divide by R, तो वी टी बाई टू हमारा सेवनटीन पॉइंट फाइव था, क्योंकि वी टी हमारा यहाँ पे पूरा शेयर फोर्स हमारा कितना है thirty five kilometre, two point five times of हमारा किसका था एक्सियल फोर्स, जो कि हमारा फोर्टीन वन फोर्टीन हंड्रेड था। तो यहाँ से हमारा क्या आ गया जीरो पॉइंट थ्री नाइन, तो मतलब कि हम अप्रॉक्स वन नोज तो कर ही सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे वन पॉइंट कुछ होता तो हम दो कर देते, लेकिन हम अप्रॉक्स हमारा वन नोज हो गया, मतलब कि आपको एक कनेक्शन में सिर्फ एक ही बोल्ट यहाँ पे चाहिए, ये चीज होगी। अब हम देखते हैं आगे क्या होगा। तो देखो बात है check for strength of lacing. अब हमने जितना भी लेसिंग है सबको डिजाइन करा है, अब हम देखेंगे कि उसकी वजह से हमारी जो स्ट्रेंथ बनी है लेसिंग की वो सही है या नहीं, कि वो सारा कुछ हमारा जेल भी लेगी लेसिंग या फिर नहीं, वो हम देखेंगे। तो check for strength of lacing आपको पता है के एल बाई are आपको पता है one one eight point nine seven, बकलिंग ग्लास आपको पता है सी, तो फ्रॉम टेबल नाइन सी वैसी सेम हमारा बाय इंटरपोलेशन आपको पता है के एल के लिए हम के एल बाई are के लिए निकालेंगे, जिसमें हमारा एफ वाई आपको पता है देखो कितना two fifty newton per mm square. तो यहाँ से हम बाय इंटरपोलेशन से हम निकाल सकते हैं F C D equal to four point eight two newton per mm square. तो टेबल नाइन से आपको दिख जाएगा, अगर मैं आपको चलो दिखाई देता हूँ, लास्ट में एक चीज ही रह गई है, लास्ट में तो दिखाई देता है एक बार। तो देखो ये हमारा table nine C I S eight hundred two thousand seven, इसमें आप देख सकते हो ऊपर आपको ये दिया एफ वाई तो हमें टू फिफ्टी है, यहाँ पे आप के एल बाई are, तो यहाँ से आप इंटरपोलेशन आप आराम से कर सकते हो। और इंटरपोलेशन मैंने आपको बहुत ही अच्छे से सिखाई है अपने प्रीवियस लेक्चर में, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, वो तो लेक्चर कोई ज्यादा बड़ा नहीं है, उसमें आप सिर्फ बाय इंटरपोलेशन देख लेना कि कैसी हुई है, ठीक है, अगर आपको नहीं पता कैसे होती है। तो वहां से हमारा एफ सी डी हमारा eighty four point eight two newton per mm square आ गया। अब देखो लोड कैरिंग कैपेसिटी, अब लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारे यहाँ पे क्या आपको पता है, वही same A E into F C D, मतलब कि P D equal to A E into F C D, आपको फॉर्मूला पता है, ये भी हमारा I S code में है, तो A E into F C D equal to eight forty, हमारा एरिया आपको पता था, देखो सिक्सटी इंटू फोर्टी हमने निकाला था, सिक्सटी इंटू फोर्टी, ये हमारा बी था, ये हमारा टी था, तो यहाँ से हमारा eight forty into eighty four point eight two, ये हमारा लेसिंग्स की बात होती है, सारे हमारे लेसिंग्स का एरिया है, ठीक है, हमारा लेसिंग्स का एरिया, वो हमारा पहले मेंबर्स का था जो कि बड़ा था फाइव थ्री सिक्स सिक्स था, तो वो हमारा मेंबर का था, ये हमारा लेसिंग का, तो eight forty into eighty four point eight two, तो यहाँ पे हमारा पीडी कितना आ गया, ठीक है, लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारी आ गई seventy one point two kilonewton, मतलब कि ये जो लेसिंग है ये हमारे seventy one point two kilonewton का लोड हमारा यहाँ पे झेल सकती है, ठीक है, इतनी इसकी कैपेसिटी है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि यार हमारा जो हमारे फोर्स इस पे लग रही है वो इतनी कैपेसिटी है भी या नहीं है। तो फोर्स इन लेसिंग आपको पता है कि for single lacing V T by N cosecant theta, तो फोर्स हमारी एफ हो तो देखो thirty five by two, number of planes आपको पता है, नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन्स दो है, एक इस तरफ एक इस तरफ, अगर आप ऐसे आते हो तो एक दो, ठीक है, तो आपको दो प्लेन्स हो गए, तो thirty five by two into cosecant forty five degree, तो कोसिकेंट फोर्टी फाइव डिग्री से अगर आप इस सबको सॉल्व करोगे तो आपको twenty four point seven kilonewton आता है। और मैंने कहा था कि अगर आपका पीडी बड़ा आया तो ठीक है, अगर आपकी फोर्स बड़ी आई तो मतलब आपको दोबारा सारा लेसिंग आपको दोबारा से डिजाइन करना है, तो इसलिए आपको कुछ ऐसे ही चल के चलना कि आपको जो आपने ये twenty to twenty five minutes के आपके पूरे डिजाइन करा है जो आप एग्जाम में करो तो गलत ना हो जाए। तो यहाँ से आपका P D is more than F तो ओके, मतलब कि यार यहाँ पे आपका स्ट्रेंथ ऑफ लेसिंग आपको सब कुछ पता चल गया, लेसिंग की लेंथ क्या है, आपकी स्पेसिंग क्या हुई, वर्टिकल स्पेसिंग, आपकी हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग, आपकी विड्थ क्या होगी, उसकी हमारी थिकनेस क्या होगी, ठीक है, सब कुछ आपको पता चल गया। और वो जो हमने सब कुछ हमने निकाला था उसकी वजह से जो स्ट्रेंथ हमारी लेसिंग की है वो भी हमारी यहाँ पे सेटिस्फाई कर गई, मतलब यहाँ पे आपकी स्ट्रेंथ ऑफ आपको मतलब डिजाइन ऑफ लेसिंग तो खत्म हो गया। अब मैंने आपको बताया था कि design of end type plates, ये कोई कोई टीचर करवाता है कोई नहीं करवाता, लेकिन कोड कहता है कि भाई करवाना चाहिए, ठीक है, कोड कहता है कि लास्ट में आपको ये होना चाहिए। तो design of end type plates हमारा क्या, देखो थिकनेस टी मैंने आपको बताया था एस बाई फिफ्टी, हमारा वैसे एंड टाइप प्लेट्स हम क्या कहते हैं, एक तरह का बैटन ही होता है, लेकिन ये एंड पर लगते हैं, ठीक है, इसलिए हम एंड टाइप प्लेट्स कहते हैं, वही हमारा डिजाइन क्राइटेरिया सेम रहता है। तो एस बाई फिफ्टी तो थ्री फोर्टी बाई फिफ्टी हमारा सिक्स पॉइंट एट, तो ये हमारा मिनिमम के लिए होता है, तो टी मिनिमम तो हमने यहाँ पे टी अप्रॉक्स कर दिया एट एम एम, तो अप्रॉक्स एट एम, मतलब जो एंड टाइप प्लेट्स हमारी लगेंगी, देखो लेसिंग तो आपकी ऐसे ऐसे लगती गई, लेकिन लास्ट में जो एंड टाइप प्लेट्स ऐसे लगेगी ठीक है, वो आपको बतानी है। तो वो उसकी हमारे यहाँ पे एट एम की उसकी थिकनेस है। लेंथ ऑफ टाई प्लेट्स क्या होगी, एस सी हो जाएगा जो हमारा पूरा था, ठीक है, गेज के साथ प्लस करके यहाँ तक तुम्हारा पूरा डी था, तो यहाँ पे हमारा गेज के साथ ऐड हुआ, तो यहाँ पे थ्री फोर्टी एम एम आ गया। तो use three forty into eight, यहाँ पे bracket close M M plates. तो मतलब कि यहाँ से आपको पूरा design of compression member using lacing system खत्म हो गया, ठीक है। तो देखो एक चीज मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, लास्ट में बताना चाहता हूँ, अगर आप लास्ट तक देख रहे हो ये वीडियो तो ये चीज आप दे सकते हो। मैंने वहां पे नहीं बताया आपको डिजाइन प्रोसीजर में, ताकि मैं आप चेक करना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ तक आपने ये चीज पढ़ी है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताना, तो मुझे खुशी होगी कि मेरा लेक्चर आपने एंड तक लगाया। तो मैं ये चीज बताना चाहता हूँ कि सेवन पॉइंट सिक्स हमारा पेज नंबर फोर्टी एट, हमारा I S code eight hundred two thousand seven में आपको बताता है कि seven point six laced column, जो भी मैंने आपको सारी चीजें बताई हैं जितनी आपको बताई है। अगर मैं आपको एक चीज यहाँ पे एग्जांपल दे दूं, देखो मैंने आपको कहा था कि जो हमारी effective slenderness ratio K L by R है of laced column shall be taken as one point zero five times the K L by R, ठीक है ना, the maximum the actual maximum slenderness ratio. तो वही मैंने जो चीज आपको बताई थी कि लेस कॉलम की आपको one point zero five times लेना होता है एक्चुअल स्लेंडरनेस रेशियो के लिए, वो यहाँ से उठाई थी। तो कोई भी चीज मेरी जो भी आपको डिजाइन क्राइटेरिया दे रहा हूँ ना, वो कोई भी ऐसा नहीं है जो कि मैंने अपने मन से बनाया, ठीक है। तो सारा आपको कोड्स में से बताता हूँ, तो सारा आपको कोड में मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दी सेवन पॉइंट सिक्स है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं clause number seven point six है। इसके जस्ट नेक्स्ट हमारा बैटन्स के लिए लेक्चर बैटन्स का हम डालेंगे। अब ये तो हमारा लेस का है, clause seven point six, page number हमारे यहाँ पे फोर्टी एट आ जाएगा और I S eight hundred two thousand seven. और यहाँ से आपका ये पूरा खत्म होता है। अगर आपको मैं लास्ट इमेज दोबारा से दिखा दूं एक बार आपके बनते हुए कि फाइनल, तो बस यही इमेज आपकी लास्ट बनी है। आप ये एग्जाम में बना सकते हो। तो लेसिंग सिस्टम इस तरफ हुई, डी आपकी है, गेज आपका सिक्सटी, यहाँ पे आप वर्टिकल स्पेसिंग, यहाँ पे आप वर्टिकल स्पेसिंग लिख दोगे कितनी आपकी वर्टिकल स्पेसिंग हमारी सिक्स एट्टी आई थी। ठीक है, लेंथ ऑफ लेंथ ऑफ यहाँ पे आपको दिखाने की जरूरत नहीं, आप दिखाना भी चाहते हो दिखा सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वैसे ऐसे होता नहीं, ठीक है। और यहाँ पे आप ये टू ट्वेंटी प्लस यहाँ पे आप दिखा सकते हो, थ्री फोर्टी दिखा सकते हो पूरी, तो ये सिक्स एट्टी ऐसे होगी वर्टिकल स्पेसिंग। तो यहाँ से हमारे पूरा design of compression member using lacing system खत्म होता है। तो देखो ये था आज का हमारा पूरा lecture design of compression using lacing system. Battens की मैं थोड़े दिनों में डाल दूंगा, लेकिन ये जो आज की वीडियो में बनाई है देखो fifty to fifty five minutes की बनी है और कॉन्टिन्यूसली मैं बोलता जा रहा हूँ। फिर इसके बाद मैं एडिट भी करूंगा, अपलोड भी करूंगा। तो यार देखो वन आवर की वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। पहले जो मैंने तैयारी करी है भी बहुत ज्यादा, पहले डिजाइन प्रोसीजर मैंने अच्छे से देखा कि एक एक स्टेप मैं लिखूं, फिर उसका क्राइटेरिया, फिर मैंने शीट्स पर लिखा और फिर एक करा, मैंने आपको समझाया। तो इसमें मेरी बहुत ज्यादा मेहनत लगी। बस इस मेहनत के लिए आप ये वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को civil inside को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.